Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपको इस तरह का डिज़ाइन बताने जा रही हूँ जिसको आप लेडीज़ जेंट्स स्वेटर में डाल सकते हैं। तो चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने इस तरह से ये फोर फंदे बनाए हुए हैं, फिर एक नीडल का गैप है, फिर एट फंदे बनाए हुए, फिर एक नीडल का गैप है, फिर एट नीडल, फिर एक नीडल का गैप है और लास्ट में फिर फोर फंदे छोड़े हुए हैं। इस तरह से बीच में जो खाली नीडल है उसको हम खाली ही रहने देंगे, उसको हम नहीं बनाएंगे। और इस तरह से बनाने हम पहले सिक्स सिलाइयाँ लगाएंगे। दो मैंने लगा ली है और फोर सिलाइयाँ और लगा ली। ये हमारी टोटल सिक्स सिलाइयाँ हो गई। अब हमें यहाँ पे फंदों को पलटना है, तो ये फोर और फोर इस तरह से जो खाली नीडल है उसके साइड वाले जो दो फंदे हैं पहले उनको हम अंदर की साइड ट्रांसफ़र करेंगे इस तरह से, और फिर जो बीच वाले जो दो फंदे इनको हम जो खाली नीडल है उसके साइड में ट्रांसफ़र कर लेंगे। यहाँ पे भी हम ऐसे ही करेंगे, टू और टू फोर। तो जो बाहर जो सिंगल नीडल खाली नीडल है उसके साइड वाले जो फंदे उनको पहले हम अंदर की साइड लगाएंगे, फिर जो अंदर वाले हैं उनको इस तरह से बाहर की साइड लगा लेंगे और इनको आगे कर लेंगे ताकि हमारी मशीन चलाते टाइम अटके नहीं। फिर हम एट फंदों का गैप देंगे और फिर से जो एट फंदे हैं उनको हम इसी तरह से ट्रांसफ़र कर लेंगे। टू इसको हम पहले नहीं लगाएंगे, पहले हम ये जो सिंगल खाली नीडल है उसके साइड वाले जो फंदे हैं उनको हम अंदर के इस तरह से लगाएंगे, फिर इनको ट्रांसफ़र करेंगे। अब दूसरी साइड के जो एट फंदे हैं इस तरह से इनको भी हम ऐसे ही करेंगे, ये टू और टू, तो जो लास्ट वाले टू है उनको हम ऐस अंदर की साइड ट्रांसफ़र कर लेंगे, पहले उनको ट्रांसफ़र करेंगे हम, फिर दूसरे जो फोर है टू है उनको इस तरह से फिर इनको भी हम आगे कर लेंगे और सिक्स सिलाइयाँ लगाएंगे। One two three four five six. Six सिलाइयाँ लगाने के बाद फिर से हम ऐसे ही ट्रांसफ़र करेंगे इनको। पहले जो सिंगल नीडल के साइड वाले दो फंदे उनको अंदर की साइड लेके गए, फिर ये बाहर की साइड। जो दूसरी साइड के एट फोर फंदे हैं उनको भी हम पहले जो सिंग ये ध्यान रखना जो सिंगल नीडल खाली नीडल जो है उसके साइड वाले जो फंदे हैं पहले उनको अंदर की साइड ले जाके उनको पहले ट्रांसफ़र करना है। उसके बाद जो अंदर मिडल वाले जो फंदे हैं उनको हम बाहर की साइड ले जाएंगे इस तरह से। पहले ये हम अंदर की साइड लेके आए, मतलब जिस साइड खाली नीडल है उस साइड नहीं लेके जाना है हमें, जो सेंटर में फंदे हैं उनकी साइड लेके जाना है पहले बाहर वाले लास्ट वाले फंदों को, और फिर जो सेंटर वाले फंदे हैं उनको लास्ट में लेके जाएंगे इस तरह से। अब ये सारी नीडल हम आगे कर लेंगे और फिर से सिक्स सिलाइयाँ लगाएंगे। इस तरह से थोड़ा सा प्लेन बना के फिर मैं आपको दिखाती हूँ कि मेरा डिज़ाइन किस तरह से बन के आया है।
इस तरह से ये हमारा डिज़ाइन बन के आया है। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.